आज हम आपके साथ बहुत ही आसान और बिल्कुल नए नाश्ते की रेसिपी शेयर करने वाले हैं, जिसे हम साबूदाने से बनाएँगे। वैसे तो आपने साबूदाने से कई तरह का नाश्ता बनाकर खाया ही होगा, लेकिन यदि आप कुछ चटपटा और नया नाश्ता बनाने की सोच रहे हैं तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, सभी को पसंद आएगी। तो फिर चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं और बनाना शुरू करते हैं।
नमस्कार, Rekha Panwar's Kitchen में आपका स्वागत है।
इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेने होंगे यहाँ पर साबूदाने। तो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के तीन चौथाई कप साबूदाने लिए हैं। आपके पास यदि छोटे वाले साबूदाने हैं तो वो भी ले सकते हैं। तो इन्हें हमने पहले साफ कपड़े से अच्छे से पोंछ लिया था। अब हमें इन्हें मिक्सी जार में डालकर पीस लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने साबूदाने का पाउडर तैयार कर लिया है। तो चलिए इसे हम एक बाउल में निकाल कर साइड में रख देते हैं। इसके बाद हम लेंगे यहाँ पर एक ग्लास और इसमें हम आधा कप उबला हुआ पानी डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर पहले ही पानी को उबाल कर रख लिया था। इसी के साथ हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और तीन छोटी चम्मच हम इसमें Oil डाल रहे हैं। Oil के बजाय आप चाहें तो इसमें घी भी डाल सकते हैं, क्योंकि ये मोयन का काम करेगा। तो चलिए पहले उबले हुए इस पानी में सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और ये देखिए नमक और Oil पानी में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अब इस गर्मा गर्म पानी को हम इस साबूदाने के पाउडर में मिला लेंगे। पानी काफ़ी गर्म है, इसलिए आप इसे चम्मच से ही मिलाएं। तो थोड़ा थोड़ा करके हमने आधा गिलास पानी इसमें डाल दिया है और आप देख सकते हैं कि साबूदाने पानी में अच्छे से भीग चुके हैं। यदि आपको लगता है कि पानी कम है तो आप इसमें अपने हिसाब से थोड़ा सा पानी और मिला सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे रख देते हैं रेस्ट करने के लिए लगभग पाँच से सात मिनट के लिए, और तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो फिर से हम ये मिक्सी जार लेंगे और इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच साबुत धनिया ले रहे हैं। इसी के साथ एक चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन और एक छोटी चम्मच हमने सौंफ ली है। लगभग दो छोटी चम्मच तिल्ली ले रहे हैं। इसी के साथ यहाँ पर चार छोटी साइज़ की हरी मिर्ची ली है, तो हरी मिर्ची आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। और थोड़ा सा हम इसमें मीठा नीम डाल देंगे। मीठा नीम की बजाय आप चाहें तो इसमें धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। अदरक का टुकड़ा ले लिया है। इसी के साथ दो चुटकी हींग डाल देंगे। हींग की बजाय आप चाहें तो इसमें लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। और एक चौथाई छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर सफ़ेद मिर्च का पाउडर लिया है। यहाँ पर आप काली मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं। अब इस मसाले को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो टेबल स्पून ये भुने हुए चने लिए हैं। यदि आप इसे व्रत में बना रहे हैं तो इसकी बजाय आप यहाँ पर मूंगफली के दाने भी ले सकते हैं। तो चलिए सभी को पीस कर हम ये मसाला तैयार कर लेते हैं। और लीजिए हमारा ये मसाला बनकर तैयार हो चुका है। इसी से हमारे नाश्ते का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। इस तरफ पाँच से सात मिनट में ये साबूदाने का पाउडर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, क्योंकि हमने इसमें गर्म पानी डाला था। तो आप देख सकते हैं कि अच्छे से खिला खिला हो गया है।
अब हम इसमें डालने वाले हैं मैदा। तो मैदे की बजाय आप चाहे तो यहाँ पर गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं और यदि आप व्रत में बना रहे हैं तो इसमें राजगिरे का या कोई भी फलाहारी आटा डाल दीजिए। तो डेढ़ कप मैंने मैदा लिया है। इसी के साथ जो मसाला हमने तैयार किया था वो भी डाल दिया है। अब हम इन सभी चीज़ों को फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से हाथ से अच्छे से मसलते हुए इन्हें मिक्स करना है, क्योंकि हमने साबूदाने में पहले ही पानी और नमक डाल रखा है। तो इस तरीके से अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेना है। और ये देखिए लगभग एक से डेढ़ मिनट लगा है और ये तीनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब हम इसमें ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल देंगे और इसका सख्त डो लगा लेंगे। गर्मी के इस मौसम में यदि आप डो को थोड़ा सा भी गीला रखेंगे तो वो और भी ज़्यादा गीला हो जाएगा और आपको नाश्ता बनाने में दिक्कत आएगी। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने बिल्कुल टाइट डो लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसे फिर से पाँच मिनट के लिए ढक करके रख देते हैं ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इस डो को लगाने में लगभग आधा गिलास पानी का इस्तेमाल और किया है। लगभग पाँच मिनट हो गए हैं और नाश्ता बनाने के लिए हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है। तो एक बार हम इसे फिर से थोड़ा चिकना कर लेते हैं। हाथ पर थोड़ा सा Oil लगा लेंगे ताकि ये हाथों में चिपके नहीं। और ये लीजिए आटे को अच्छे से सेट कर लिया है। अब हम इसमें से एक छोटा सा हिस्सा लेकर इसका गोल पेड़ा बना लेंगे। जिस तरीके से हम रोटी बनाते हैं उतनी ही बड़ी हमें इसकी लोई लेनी है, क्योंकि हमें इसे रोटी की तरह ही बेलना है। तो थोड़ा सा Oil लगा लेंगे। आप चाहे तो सूखा आटा भी ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा पतला हम इसे नहीं बेलेंगे, बस रोटी की तरह ही हमें इसे रखना है ताकि ये अच्छे से फूल पाए। और ये देखिए हमारी यहाँ पर रोटी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम ले रहे हैं यहाँ पर एक कटोरी और इससे हम इसे कट करने वाले हैं ताकि सभी नाश्ते का शेप एक जैसा आएगा। आप चाहें तो छोटी छोटी सी लोई लेकर इसकी पूड़ियाँ भी बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा है। और यदि आप इसे पूड़ी की तरह फुलाना नहीं चाहते हैं, यानी कि पापड़ी की तरह बनाना चाहते हैं, तो आप इसकी और भी पतली रोटी बेल लीजिए। इसके बाद मैंने यहाँ पर ये छोटी साइज़ की कटोरी ली है, तो इस कटोरी से हम इसे कट कर लेंगे, क्योंकि आज मैं ये नाश्ता दोनों तरीके से बनाने वाली हूँ। तो जो आपको पसंद हो वैसा बना सकते हैं। देखिए कितना पतला हमने इसे बेला है। आप चाहे तो फोक या चाकू की हेल्प से इनमें होल भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये पापड़ियाँ भी बनकर रेडी हो चुकी है। अब हमने गैस पर तवा रख दिया है, क्योंकि आज ये नाश्ता हम सेक कर बनाने वाले हैं। तो तवा भी हल्का सा गर्म हो चुका है, बस रोटी की तरह ही हमें इसे सेक लेना है। तो देखिए एक तरफ से कलर हल्का सा चेंज हो गया है, तो इस तरीके से पलट लेंगे और रोटी को तवे पर ही सेक लेंगे। आप चाहें तो इसे गैस पर भी फुला सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारी छोटी सी रोटी बनकर तैयार हो चुकी है। इसके बाद हमने जो पापड़े बनाकर तैयार कर रखी थी वो तवे पर एक साथ डाल देंगे, जितने आप तवे पर रख सकते हैं। और इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पर इसे हमें सेकना है, क्योंकि रोटी को तो हम हाई फ्लेम पर सेकते हैं, लेकिन पापड़ी बनाने के लिए हमें गैस का फ्लेम थोड़ा धीमा रखना है। और इस तरीके से इन्हें भी हम दोनों तरफ से प्रेस करते हुए सेक लेंगे।
और ये देखिए लगभग चार से पाँच मिनट में इन पापड़ियों को भी हमने दोनों तरफ़ से अच्छे से सेक लिया है। तो चलिए अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कि तवे पर ही ये कितने अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है। आप चाहे तो तवे पर ही Oil या घी लगाकर इस तरीके से पूड़ी को सेक सकते हैं। ये भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। देखिए पूड़ी हमारी कितने अच्छे से फूल चुकी है और बहुत ही बढ़िया इसका कलर आया है। तो चॉइस आपकी, आप जैसा भी इसे खाना चाहते हैं। तो लीजिए हमने यहाँ पर ये सारी पूड़ियाँ बनाकर रेडी कर ली है। आप चाहें तो इन्हें बनाकर फ्रिज में रख दीजिए और जब कभी आपको गर्मा गर्म खाने का मन करे तब आप तुरंत ही इसे फ्राई करके खाइए। और ये देखिए हमारी क्रिस्पी क्रिस्पी पापड़ियाँ भी बनकर रेडी हो चुकी है। आप चाहे तो इनके ऊपर थोड़ा सा घी लगा करके खा सकते हैं, लेकिन आज हम इन्हें फ्राई करके खाने वाले हैं। तो चलिए इधर हमने पहले ही कढ़ाई में Oil गर्म होने के लिए रख दिया था। इसे फ्राई करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा Oil की ज़रूरत नहीं है और Oil भी हल्का सा गर्म हो चुका है। तो एक एक करके ये पूड़ी इसमें डाल देंगे और कुछ ही सेकंड्स में हमारी ये पूड़ियाँ अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके से उलट पुलट करते हुए हमारी ये पूड़ी अच्छे से फ्राई हो चुकी है और कितनी अच्छे से ये फूली भी है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं और इसी तरीके से बाकी सारे पूड़ियों को फ्राई कर लेंगे। वैसे तो आपने साबूदाने का कई तरह का नाश्ता बना के खाया होगा, लेकिन एक बार इस तरीके से साबूदाने की पूड़ियाँ बनाकर देखिएगा, सभी को पसंद आएगी। खाने में बहुत ही टेस्टी और उतनी ही क्रिस्पी भी लगेगी। इसी तरीके से ये पापड़ी भी फ्राई कर लेंगे। तो इस तरीके से साबूदाने का ये नाश्ता बनाकर आप 15 से 20 दिन तक भी रखिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और आप चाहें तो इसे सफ़र में भी ले जा सकते हैं।
तो ये लीजिए।
साबूदाने का ये क्रिस्पी क्रिस्पी नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। और ये देखिए बिल्कुल भी ये ऑयली नहीं है, क्योंकि हमने इसे सेक कर फ्राई किया है, इसलिए बिल्कुल भी ऑयली नहीं बना है। तो यदि आप कुछ हेल्दी और टेस्टी खाना चाहते हैं तो इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और यदि आपको आज की रेसिपी मेरी पसंद आती है तो प्लीज़ आप इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.